नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे वजाइनल इन्फेक्शन के बारे में। तो हम सीखेंगे कि वजाइनल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए कौन सी दवाइयाँ यूज होती है, साथ ही जानेंगे कि ये प्रॉब्लम होता क्यों है और कैसे ये प्रॉब्लम को हम सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम अलग-अलग टॉपिक्स कवर करेंगे, जैसे सबसे पहले जानेंगे बेसिक वजाइनल इन्फेक्शन के बारे में, सेकंड सीखेंगे उसके सिम्टम्स वगैरह क्या है, कौन से रीजन से ये प्रॉब्लम हो सकती है, डायग्नोसिस उसका कैसे हो सकता है, ट्रीटमेंट के क्या अलग-अलग ऑप्शन है और कौन सी दवाइयाँ यूज होती है ये प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। तो ऐसे ही डिटेल में सीखना है बहुत सारी दवाइयों के बारे में, बीमारियों के बारे में, तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऊपर। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो अब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं वजाइनल इन्फेक्शंस के बारे में और कवर करते हैं ये सब अलग-अलग टॉपिक्स। तो सबसे पहले उसके बेसिक आप समझिए। तो जो वजाइनल इन्फेक्शन होता है उसको हम योनि में इन्फेक्शन होना भी कहते हैं। और ये प्रॉब्लम के अंदर होता यह है कि आपके वजाइना या फिर जो वुल्वा का एरिया होता है वहाँ पे इन्फेक्शन होता है, और वो इन्फेक्शन होने के काफ़ी सारे रीजंस होते हैं कि जो हम आगे वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। पर उससे पहले, अ, समझना ये जरूरी है कि ये प्रॉब्लम होता क्यों है और सिम्टम्स वगैरह उसके अंदर क्या डेवलप होते हैं और जिससे, अ, रूटीन जो है वो आपका काफ़ी अफेक्ट होता है अगर ये प्रॉब्लम होती है। तो सबसे पहले उसके अंदर हम सिम्टम देखें तो वजाइना में जो है वो सूजन आ जाती है, मतलब कि, अ, इन्फ्लेमेशन देखने को मिलता है वजाइना के अंदर। तो यहाँ पे आप देखो, अ, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंदर, तो ये जो वजाइना का जो पूरा एरिया होता है वहाँ पे, अ, इस तरह से इन्फ्लेमेशन यानी कि सूजन आ जाती है और जिसके कारण काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस होते हैं आगे जाके। जैसे कि वहाँ पे आपको ईचिंग भी होती है कि जो वजाइनल एरिया है वहाँ पे आपको ईचिंग होती है, खुजली वगैरह होती है, तो कंटिन्यूस ईचिंग होती रहती है, उसके कारण भी काफ़ी ज़्यादा डिस्कम्फर्ट जो है वो आप फील करते हैं। तीसरा सिम्टम हम देखें तो रेडनेस हो जाती है वजाइनल एरिया के अंदर या फिर जो वुल्वा का जो एरिया होता है वहाँ पे जो है वो रेडनेस देखने को मिलती है। चौथा सिम्टम्स ये होता है कि जब भी आप वहाँ पे टच करते हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा दर्द होता है और, अ, बर्निंग सेंसेशन जैसा भी कई बार जो है वो फील होता है, मतलब कि जब भी टच करते हैं तो दर्द होता है। फिर सोरनेस डेवलप होती है वजाइना के अंदर कि यहाँ पे जो आप डायग्राम में देख रहे हैं इस तरह से कंडीशन प्रोड्यूस होती है, अ, कि जिसको हम वजाइनल सोरनेस कहते हैं और इसके कारण जो है वो काफ़ी ज़्यादा, अ, डिस्कम्फर्ट जो है वो फील होता है। फिर वजाइनल डिस्चार्ज आने लगता है और वो डिस्चार्ज जब आप चेक करो, अ, तो यहाँ पे जो हम डायग्राम में देख रहे हैं उस तरह से होता है कि जैसे, अ, दही होता है या फिर जो ऐसा हम कहें कि अल-, काफ़ी वाइट और थिक टाइप का जो डिस्चार्ज है वो आने लगता है। फिर इस तरह से आप देखो कि पूरा जो डिस्चार्ज होता है वो इस तरह से देखने को मिलता है कि जिसको हम कहते हैं कि दही जैसा और सफ़ेद डिस्चार्ज आने लगता है। फिर इस तरह से अलग अलग उसके आप पिक्स देख सकते हैं डिस्चार्ज के कि जो वजाइना में से आने लगते हैं। फिर कई बार क्या होता है कि योनि से सफ़ेद पानी भी आने लगता है कि यहाँ पे जो आप देख रहे हैं कि इस तरह से सफ़ेद पानी जैसा जो है वो आने लगता है। फिर जब भी इंटरकोर्स आप करते हैं तो उस दौरान काफ़ी ज़्यादा दर्द होता है, उसके दौरान या फिर उससे के बाद भी काफ़ी ज़्यादा पेनफुल कंडीशन प्रोड्यूस होती है। फिर जब यूरिनेशन के लिए जाते हैं या फिर यूरिन पास करते हैं उस वक्त जो है वो आपको दर्द होता है। फिर एक सिम्टम ये डेवलप होता है कि बर्निंग सेंसेशन फील होता है आपके वजाइना के अंदर या फिर उसके आसपास के एरिया में। फिर जो पेल्विक एरिया जो होता है वहाँ पे स्पेशली जो है वो काफ़ी ज़्यादा दर्द होता है, जिसको हम लोअर एब्डोमेन का रीजन कहते हैं, वहाँ पे भी जो है वो दर्द फील होता है। नेक्स्ट सिम्टम हम देखें तो जब ये प्रॉब्लम होता है तो उसके कारण क्या होता है कि आपके बॉडी के अंदर वीकनेस आ जाती है, आप काफ़ी जो है वो थकावट महसूस करते हैं, कमजोरी जैसा फील करते हैं, और जिससे ऐसी कंडीशन प्रोड्यूस होती है कि आप जो है वो प्रॉपर आपकी एनर्जी लेवल जो है वो डाउन होने लगा है। और आखिरी कई बार कुछ लोगों को नोजिया वॉमिटिंग जैसा भी फील करता है कि जैसे कि उल्टी हो जानी, जी घबराना जैसे सिम्टम्स जो है वो देखने को मिलते हैं कि जब भी किसी को वजाइनल इन्फेक्शन होता है। अब समझना है सबसे पहले रीजंस के बारे में कि कौन से ऐसे रीजंस है कि जिसके कारण ये प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो पहला रीज़न हम यहाँ पे हम देखें तो जो फूग आती है कि जिसका नाम है कैंडिडा या फिर यीस्ट करके जो फूग आती है, उसकी जब ग्रोथ होती है तो उसके कारण भी ये प्रॉब्लम हो सकता है। फिर सेकंड हम रीज़न देखें तो उसी एरिया के अंदर समझे कि बैक्टीरिया की ग्रोथ हो रही है, तो बैक्टीरिया के कारण भी बैक्टीरियल वेजिनोसिस की कंडीशन प्रोड्यूस होती है कि वो भी एक टाइप का वजाइनल इन्फेक्शन ही है। फिर तीसरा हम रीज़न एक देखें तो वो है पैरासाइटिक इन्फेक्शन। तो पैरासाइट जैसे कि ट्राइकोमोनास होते हैं, उनके कारण भी ये वजाइनल इन्फेक्शन जो है वो आपको हो सकता है। चौथा है रीज़न वायरस कि जिसका नाम है हर्पेस सिम्प्लेक्स वायरस, कि जिसको शॉर्ट में हम एच एस वी भी कहते हैं। एच एस वी के कारण ये प्रॉब्लम हो सकती है। फिर अगर कोई पर्सनल हाइजीन नहीं रखता, मतलब कि प्रॉपर आप साफ सफाई नहीं रखते, तो भी ये प्रॉब्लम जो है वो आपको हो सकती है। फिर छठा रीज़न हम देखें कि आपका जो पार्टनर है वो समझे कि इन्फेक्टेड है और उसके साथ कोई सेक्सुअल एक्टिविटी वगैरह होती है तो भी आपको ये इन्फेक्शन जो है वो हो सकता है। फिर अगर पब्लिक टॉयलेट का यूज़ करना हुआ है या फिर ज़्यादा आपको पब्लिक टॉयलेट यूज़ करने पड़ते हैं, बार बार पब्लिक टॉयलेट का यूज़ करना होता है, तो भी आपको ये इन्फेक्शन जो है वहाँ से लग सकता है। और अगर हिस्ट्री है आपकी यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन की कि पास्ट में आपको यूटीआई हुआ था, तो आगे जाके जो है आपको वजाइनल इन्फेक्शन भी हो सकता है। फिर एक और एक फूग आती है जिसका नाम है कैंडिडा अल्बिकेंस, जिसके कारण ये प्रॉब्लम प्रोड्यूस होता है, जिसको मोनिलियल वजाइनाइटिस कहते हैं कि जिसके अंदर स्पेशली जो वजाइनल एरिया होता है वहाँ पे जो है वो सूजन आ जाती है। तो ये सब अलग अलग रीजन है। तो अब आपको नेक्स्ट क्या करना है कि उसका डायग्नोसिस करना है अच्छे से, कि डायग्नोसिस से हमें ये पता चलता है कि एग्जैक्ट रीज़न क्या है। तो रीज़न फाइंड आउट करने के लिए सबसे पहले पेशेंट के मेडिकल हिस्ट्री चेक करना ज़रूरी है। प्रॉपर जो उसका पेशेंट काउंसलिंग होना चाहिए कि जिससे पता चलता है कि कौन से रीज़न से ये प्रॉब्लम हो रही है। कि जैसे कि आप अभी हमने जो रीजंस वगैरह डिस्कस किए, सिम्टम्स वगैरह आप उसके साथ प्रॉपर डिस्कस करते हैं तो आपको एक प्रॉपर रीज़न पता चल सकता है कि जिससे डायग्नोसिस होती है। सेकंड, फिजिकल एग्जामिनेशन भी यहाँ पे ज़रूरी बनता है कि जिससे पता चले कि कहाँ पे पेशेंट को पेन हो रहा है, एब्डोमिनल एरिया में काफ़ी पेन हो रहा है नहीं, तो जिससे आपको एक पता चलेगा, निदान हो सकता है। फिर साइन एंड सिम्टम्स के बेसिस पे भी डायग्नोसिस हो सकती है कि पेशेंट के सिम्टम्स क्या है, वो जब आप उसका प्रॉपर पेशेंट काउंसलिंग करते हैं तो उस वक्त पता चलता है। चौथा, ब्लड एंड यूरिन टेस्ट यहाँ पे करना काफ़ी ज़रूरी बनता है कि जिससे आप जो है वो प्रॉपर डायग्नोसिस कर पाओ। फिर ज़रूरत पड़ने पे आगे वजाइनल स्वैब टेस्ट करना ज़रूरी पड़ता है यहाँ पे, कि जिसको वजाइनल सिक्रेशन टेस्ट भी किया जाता है, कहा जाता है, कि जिससे कौन से माइक्रो ऑर्गेनिज्म के कारण ये प्रॉब्लम हो रही है, कि चाहे बैक्टीरिया से हो रही है, वायरस से हो रही है या फिर किसी फूक के कारण हो रहा है, तो प्रॉपर आपको एक पता चलेगा कि आगे जाके उसका कल्चर टेस्ट भी करवा सकते हैं कि जिससे एग्जैक्ट माइक्रो ऑर्गेनिज्म की पता चलती है। अल्ट्रासाउंड स्कैन भी यहाँ पे ज़रूरी बनता है कई बार कि जिससे पता चले कि कंडीशन अभी कैसी है, कि आगे आगे भी इन्फेक्शंस कई बार फैलता है कि वजाइना से फिर आगे यूटेरस और पेल्विक एरिया में भी ये इन्फेक्शन जो है वो फैल सकता है। तो उसको रोकने के लिए प्रॉपर डायग्नोसिस होना जरूरी है, उसके बाद जो आप अलग अलग ट्रीटमेंट कर सकते हैं। तो अब ट्रीटमेंट के ऑप्शंस हम देखते हैं। तो सबसे पहले ये प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए अलग अलग ट्रीटमेंट के ऑप्शंस हमारे पास अवेलेबल है। तो उसमें से पहला ऑप्शन हम देखें तो वो है वजाइनल हाइजीन वॉश, कि जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वी वॉश करके एक प्रोडक्ट आती है, इंटी वॉश करके एक प्रोडक्ट आता है। तो ये प्रोडक्ट जो आपको सिर्फ वीक में एक ही बार यूज़ करना चाहिए, because vaginal P H भी से मेंटेन रहे और एक प्रॉपर हाइजीनिक कंडीशन जो वो आप मेंटेन करो। बट ध्यान ये रखना है कि उसको डेली ज़्यादातर आप यूज़ ना करो, एक्सेसिव यूज़ ना करो, सिर्फ वीक में एक ही बार यूज़ करोगे तो भी इनफ रहेगा। सेकंड है आपको प्रॉपर पर्सनल हाइजीन रखनी है। तो जब आप डेली नहाते हैं तो नहाते वक्त पानी के अंदर कोई भी एंटीसेप्टिक फ्लूइड जो आप मिक्स कर सकते हैं, जैसे कि आप डेटॉल है, सेवलॉन है, अपोलो फार्मेसी का एंटीसेप्टिक लिक्विड आता है, तो वो डाल के आप जो प्रॉपर वो एरिया को वॉश कर सकते हैं, क्लीन कर सकते हैं कि जिससे जो पर्सनल हाइजीन जो आपकी अच्छी रहे। फिर अब बात आते हैं अलग अलग मेडिकेशंस के, तो जिसके अंदर एलोपैथिक के हमारे पास ऑप्शन है कि जिसके अंदर antibiotic, anti fungal, anti parasitic drug और जिस रीज़न से ये हुआ है उसके अकॉर्डिंग टू ये दवाइयाँ यूज़ की जाती है एलोपैथी के अंदर। फिर हर्बल के ऑप्शंस रहते हैं, होम्योपैथी, यूनानी मेडिसिन के भी ऑप्शंस हमारे पास है और ये सभी दवाई अलग अलग फॉर्म में अवेलेबल होती है, जैसे कि टैबलेट भी उसके अवेलेबल होते हैं, जेल, क्रीम, सपोजिटरीज वगैरह अवेलेबल होते हैं। तो अब उसके बारे में जानते हैं डिटेल में। तो सबसे पहला जो प्रोडक्ट है वो है कैंडिडा कैंडिड वी सी एल करके ये प्रोडक्ट है कि जिसको हम वजाइनल सपोजिटरीज के कैटेगरी में इंक्लूड करते हैं। तो ये जो टेक का जो कोर्स होता है यहाँ पे आप देख सकते हैं, तीन सपोजिटरी आती है पैकिंग के अंदर। तो तीन दिन का ये कोर्स रहता है और हर दिन आपको एक सपोजिटरी इंसर्ट करनी होती है नाइट के अंदर और तीन दिन तक जो है उसको यूज़ करना होता है। तो यहाँ पे जो हम जो ऑप्शंस डिस्कस कर रहे हैं उसमें आपको ध्यान ये रखना है कि इनमें से कोई एक, दो या फिर तीन जितने ऑप्शन जो है वो कॉम्बिनेशन में यूज़ किया जा सकते हैं, ये सभी को यूज़ नहीं करना है। सेकंड जो ऑप्शन है वो है कैंडिडा सीएल, कैंडिड सीएल की जो जेल आती है। तो इसमें क्या है कि अगर कोई टैबलेट यूज़ नहीं कर पाता, वजाइनल टैबलेट, तो इसके लिए ये सेकंड ऑप्शन रहता है कि आप उसकी जेल वगैरह यूज़ कर सकते हैं और ये दिन में दो या तीन बार जो है वो अप्लाई करना होता है। तीसरा ऑप्शन हम देखिए तो क्लिंडामाइसिन का आ, के कैप्सूल्स वगैरह आते हैं कि जैसे कि आपने उसके सपोजिटरीज के ऑप्शन देखे, फिर उसके जेल के ऑप्शन देखे, उसी तरह से ये तीसरा ऑप्शन है उसी के अंदर आ, उसके कैप्सूल्स का। तो वो कैप्सूल 150 से 300 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में यूज़ किए जा सकते हैं दिन में चार बार, मतलब कि आपको ये 300 मिलीग्राम के जो कैप्सूल है वो दिन में दो या तीन बार जो वो पेशेंट ले सकता है। पर हाई डोज में यूज़ नहीं करना चाहिए बिकॉज ये एंटीबायोटिक्स होने के कारण आपको साइड इफेक्ट्स कर सकती है। चौथा ऑप्शन है एंटीबायोटिक्स के अंदर ओफ्लॉक्सासिन एंड ऑर्निडाजोल के कॉम्बिनेशन मेडिसिन का, कि अगर रीज़न आपको बैक्टीरिया के कारण हो रहा है ये प्रॉब्लम, पैरासाइटिक इन्फेक्शन के कारण ये प्रॉब्लम हुआ है, तो उस वक्त ये कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा रहता है और ये एक टैबलेट दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार पेशेंट यूज़ करता है। और ध्यान ये रखना होता है कि दो टैबलेट्स के बीच में एटलीस्ट छः या आठ घंटे का टाइम इंटरवल रखना यहाँ पे ज़रूरी रहता है। पांचवा ऑप्शन है लीवोफ्लॉक्सासिन का, कि अगर वजाइनल बर्निंग सेंसेशंस भी है, यूरिन पास करते वक्त भी जलन हो रहा है और साथ में ये सभी सिम्टम्स है आपको, तो उस वक्त ये मेडिकेशन लेना काफ़ी ज़रूरी बनता है एंटीबायोटिक्स के अंदर, कि जिससे ये प्रॉब्लम जो आपका सॉल्व हो। और इसके डोज की हम बात करें तो एक टैबलेट जो है वो पेशेंट दिन में एक बार या फिर दो बार यूज़ कर सकता है। नेक्स्ट ऑप्शन है बीटाडिन का, कि जिसका पेसरीज अवेलेबल होती है कि जो वजाइना में इंसर्ट करनी होती है और हर रात को एक सपोजिटरी या फिर ये जो पेसरीज है वो आपको इंसर्ट करनी होती है। और ध्यान ये रखना है कि एक ही बार यूज़ करना है दिन में, कि चाहे आप दिन में रखते हैं वजाइनल कैविटी के अंदर या फिर रात में, उसका हाई डोज में कभी भी यूज़ ना करें। अगर आप उसके पेसरीज यूज़ नहीं कर पाते तो एक्सटर्नल अप्लाई करने के लिए उसका ऑइंटमेंट भी अवेलेबल है, जिसको हम पोविडोन आयोडीन ऑइंटमेंट कहते हैं, कि जो फाइव परसेंट के स्ट्रेंथ के अंदर अवेलेबल होता है। नेक्स्ट ऑप्शन हम देखें तो वो है आईवी का, कि अगर कोई पेशेंट टैबलेट्स नहीं ले पाता, जेल वगैरह भी नहीं ले पाता, उसको सूट नहीं होती, तो इंजेक्शन के जो ऑप्शन रहते हैं, जिसके अंदर सेफ्ट्रिएक्सोन का एक ऑप्शन है जिसका डोज रहता है एक से लेकर दो ग्राम जितना आईवी या फिर आईएम जितना रहता है पर डे के हिसाब से। पर जब भी आप उसको आईवी में लगाओ तो डाइल्यूट करना जो है वो ज़रूरी बनता है।
आठवां ऑप्शन बनता है ऑगमेंटिन का, कि जिसके अंदर एमोक्सिसिलिन एंड पोटेशियम क्लेवुलेनेट है और ये इंजेक्शन सिर्फ और सिर्फ आईवी से लगाया जाता है, वो भी डाइल्यूशन के साथ, कि प्रॉपर डाइल्यूट करने के बाद ही आप उसको जो है वो आईवी में लगा सकते हैं। और उसका डोज रहता है पॉइंट ट्वेंटी फाइव से एक ग्राम जितना दिन में तीन बार। नेक्स्ट ऑप्शन है वो है उसके टैबलेट्स का, कि ऑगमेंटिन के अंदर जो कंटेंट है उसका एक टैबलेट्स आते हैं, जैसे कि क्लेवम सिक्स ट्वेंटी फाइव करके है, तो एक टैबलेट पेशेंट दिन में दो बार या फिर तीन बार जो है वो ले सकता है। तो यहाँ तक जो हमने ऑप्शंस देखे वो थे एंटीबायोटिक्स के। अब आगे ऑप्शन है वो है एंटी फंगल मेडिकेशंस के, कि जिसके अंदर फ्लूकोनाजोल काफ़ी फेमस है, जिसका ये 150 मिलीग्राम का जो फॉर्मुलेशन है वो किस तरह से लेना होता है वो मैं आपको समझाता हूँ कि ये जो है सिर्फ एक टैबलेट दी जाती है ब्लिस्टर के अंदर, तो ये पर वीक का कोर्स रहता है कि एक वीक में ये एक ही टैबलेट लेनी होती है, उससे ज़्यादा टैबलेट्स लेने से आपको साइड इफेक्ट्स हो सकती हैं। सेकंड है, अगर फ्लूकोनाजोल कोई नहीं ले पाता तो उसके लिए उसका दूसरा ऑप्शन अवेलेबल रहता है इट्राकोनाजोल का। तो इट्राकोनाजोल के यहाँ पे कैप्सूल्स अवेलेबल है कि जो दिन में एक ही बार लेने होते हैं और इसका जो कोर्स रहता है वो ज़्यादा से ज़्यादा सात दिन का होता है, सात दिन से ज़्यादा उसको यूज़ ना करें। नेक्स्ट है क्लोट्राइमाजोल का, कि ये काफ़ी एक फेमस मेडिकेशन है वजाइनल इन्फेक्शंस को ठीक करने के लिए। तो इसका एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन देख सकते हैं हम कैंडिड वी सिक्स करके। तो ये जो है वो वजाइनल टैबलेट्स है कि जिसको रात में रखनी होती है वजाइना के अंदर, और इसके कोर्स की हम बात करें तो प्रॉपर छः दिन का रहता है, इसीलिए आप यहाँ पे उसका पैकिंग में भी देखो तो टोटल आपको छः जो है वो टैबलेट्स दी हुई होती है। अगर ये सूट नहीं होता तो उसका दूसरा ऑप्शन अवेलेबल है कॉम्बिनेशन के अंदर, कि जिसकी सपोजिटरीज आती है क्लिंडामाइसिन के साथ कॉम्बिनेशन में, और ये सात सपोजिटरीज आती है, तो ये जो कोर्स बनता है वो सात दिन का रहता है। इसी के साथ एक और कॉम्बिनेशन बनता है कि जिसके अंदर क्लिंडामाइसिन भी है, क्लोट्राइमाजोल भी है और टिनिडाजोल भी है, मतलब कि एंटी फंगल मेडिकेशन भी आ जाती है, एंटी बैक्टीरियल भी आ जाती है और एंटी पैरासाइटिक, ये तीनों मेडिसिन का ये कॉम्बिनेशन रहता है कि अगर कोई एग्जैक्ट रीज़न पता नहीं चल रहा है इन्फेक्शन का तो उस वक्त ये क्लिनजन फोर्ट टैबलेट यूज़ करके भी ये प्रॉब्लम सॉल्व की जा सकती है। फिर अगर कोई टैबलेट या फिर कैप्सूल्स या फिर वजाइनल सपोजिटरीज यूज़ नहीं कर पाता उसके लिए वी जेल का ऑप्शन रहता है कैंडिड का, कि जो क्लोट्राइमाजोल के वजाइनल जेल वगैरह है, तो ये भी पेशेंट जो है अप्लाई कर सकता है दिन में दो या दिन में तीन बार। फिर सिंगल डोज की थेरापी की हम बात करें तो एंटी फंगल्स के अंदर सिंगल डोज थेरापी जो वजाइनल टैबलेट के अंदर है तो वो एक ऑप्शन है सर्टाकोनाजोल का, कि सर्टाकोनाजोल के ये वजाइनल टैबलेट्स आते हैं और सिर्फ एक ही बार इसको यूज़ करना होता है, और अगर रिपीट किया जाए तो पंद्रह दिन या फिर एक महीने के बाद ही उसको वापस यूज़ करना होता है।
इसी तरह से सेकंड ऑप्शन है सिंगल डोज थेरेपी के अंदर फेंटिकोनाजोल का, कि उसके जो एक टैबलेट्स जो आते हैं वो जो है वो पेशेंट जो है रात में इंसर्ट करता है वजाइना के अंदर। फिर नेक्स्ट है अब एंटी पैरासाइटिक मेडिकेशंस में हम देखें तो मेट्रोनिडाजोल एक काफ़ी फेमस मेडिकेशन है कि जिसके एक टैबलेट दिन में एक बार या फिर दो बार पेशेंट यूज़ कर सकता है। सेकंड, उसके जेल भी अवेलेबल होते हैं कि कोई टैबलेट नहीं ले पाता तो उसके जेल भी यूज़ कर सकता है कि जो रात में आप जो अप्लाई कर सकते हैं। फिर नॉरफ्लॉक्स एंड टिनिडाजोल के टैबलेट्स का कॉम्बिनेशन यहाँ पे कि जो नॉरफ्लॉक्स टी जेड करके है कि एक टैबलेट दिन में एक बार या फिर दो बार यूज़ की जा सकती है। अब बात करते हैं हर्बल्स के अंदर, तो हर्बल में हिमालय वी जेल जो है वो सबसे अच्छा ऑप्शन है कि एलोपैथिक भी आपने ट्राई कर ली, फिर एंटी फंगल भी ट्राई कर ली, सभी तरह के मेडिकेशन आपने ट्राई कर रहे हैं फिर भी ठीक नहीं हो रहा है तो आपके पास ये ऑप्शन है और ये सबसे बेस्ट ऑप्शन है। सबसे पहले तो मैं यही आपको सजेस्ट करूँगा कि जब भी वजाइनल इन्फेक्शन होता है तो पहली चॉइस आप जो है वो हिमालय वी जेल रखें, बिकॉज ये प्रॉपर हर्बल एक फॉर्मुलेशन है और उसके कोई साइड इफेक्ट्स वगैरह आपको नहीं होते। और ये जो है आप दिन में दो या फिर तीन बार वजाइनल कैविटी के अंदर और बाहर जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है उसके टैबलेट्स का कि हिमालय के ल्यूकॉल करके जो टैबलेट आते हैं कि जो स्पेशली ल्यूकोरिया का प्रॉब्लम होता है वजाइनल इन्फेक्शन के दौरान, तो इसको ठीक करने में मदद करते हैं कि आपको बार बार ल्यूकोरिया हो रहा है वजाइनल इन्फेक्शन के कारण, तो ये टैबलेट दिन में एक बार या फिर दो बार आप ले सकते हैं। उसी तरह से अगर टैबलेट नहीं ले पाते तो उसके सिरप का भी ऑप्शन रहता है कि पाँच एम एल जितना सीरम जो है वो पेशेंट दिन में दो या फिर तीन बार ले सकता है। फिर नेक्स्ट ऑप्शन है फेमीफोर्ट करके टैबलेट्स आती है चरक फार्मा का, तो एक टैबलेट दिन में एक बार या फिर दो बार ले सकते हैं कि जिससे ये प्रॉब्लम आपका सोल्व है कि जैसे आप ल्यूकॉल टैबलेट यूज़ करते हैं उसके अल्टरनेटिव में ये मेडिकेशन आप यूज़ कर सकते हैं। फिर एस बी एल का बायो कॉम्बिनेशन थर्टीन करके एक प्रोडक्ट आती है होम्योपैथिक्स के अंदर कि जो ल्यूकोरिया और जो वजनल इन्फेक्शंस के जो सिम्टम्स हैं उसको ठीक करने में जो है वो मदद करता है। और आखिरी ऑप्शन हम यहाँ पे एक देखें तो यूनानी मेडिसिन का है कि माजुन मोचरस करके आता है और माजुन सुपारी पाक करके आता है कि जो दोनों में से कोई भी एक ले सकते हैं कि पाँच से जितना दस ग्राम जितना लेना होता है आपको मिल्क के साथ उसको मिक्स करके जो है वो पीना होता है। तो ऐसे ही बहुत सारे वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे व्हाट्सएप पे भी ज्वाइन हो सकते हैं, एज वेल एज ये वीडियोस को व्हाट्सएप पे भी आप शेयर कर सकते हैं अलग अलग ग्रुप्स के अंदर। और मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। तो बहुत सारे ऐसे वीडियोज़ आप एक्सेस कर पाओगे मेडिसिन कोर्स के अंदर। तो ज्वाइन कर सकते हैं हमें व्हाट्सएप पे या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। So good luck and all the best.